नमस्कार, apka akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। आपने क्रिकेट में तो बहुत बार सुना होगा रिटायर्ड हर्ट बैट्समैन होते हैं, लेकिन राजनीति में भी सुना है क्या? राजनीति में भी आपको सुनने को मिलेगा। मैं आज बात करने जा रहा हूं पश्चिम बंगाल की, और पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee इस समय राजनीति से रिटायर्ड हर्ट है। मतलब राजनीति से रिटायरमेंट नहीं लिया है उन्होंने, लेकिन जिस तरह का उनको धक्का लगा है, आरजी कार जो मेडिकल कॉलेज में जो कुछ हुआ, जिस तरह की दुर्घटना हुई, जूनियर डॉक्टर के साथ जो नृशंसता हुई, उसके बाद जो जूनियर डॉक्टर्स का आंदोलन चला, mamata banerjee अपने राजनीतिक जीवन में पहली बार झुकी हैं, पहली बार कमज़ोर दिखाई दे रही हैं। पहली बार ऐसा हुआ है कि उनके अंदर का वो एग्रेशन गायब हो गया है। आज जो mamata banerjee आपको दिखाई दे रही हैं, वो उनकी इस तरह की स्थिति की कल्पना भी शायद आपने नहीं की होगी कि कोई ऐसा दिन आएगा, ऐसा समय आएगा जब mamata banerjee का ये रूप देखने को मिलेगा या mamata banerjee इस स्वरूप में देखने को मिलेंगी। जूनियर डॉक्टर्स ने पूरी तरह से घुटने पर ला दिया है mamata banerjee को, और उनकी राजनीति, आप बाकी बातों पर मत जाइए कि कौन क्या कह रहा है क्या नहीं कह रहा है। mamata banerjee के बयान और उनके चेहरे की भावभंगिमा देखिए। mamata banerjee कोई भी बात होती थी, गलत हो तब भी वो उतनी ही अग्रेसिव नज़र आती थी और उतने ही एग्रेशन से जो है बात करती थी, सड़क पर उतरती थी, धरना देती थी। सत्ता में रहते हुए धरना देने वाली मुख्यमंत्री है। शायद ही आपने किस, किसी को सुना होगा, अपवाद स्वरूप कोई ऐसी घटना हुई हो तो अलग बात है, लेकिन सत्ता में रहते हुए मुख्यमंत्री धरने पर बैठ जाए, मुख्यमंत्री अपने प्रदेश में सीबीआई और ईडी को काम न करने दे, उनके खिलाफ धरने पर बैठ जाए, अपने पुलिस अधिकारी जिस पर आरोप हों उसके समर्थन में बैठ जाए, ये सब पश्चिम बंगाल में हो चुका है। और पश्चिम बंगाल में चुनाव से पहले, चुनाव के दौरान और चुनाव के बाद जिस तरह की हिंसा mamata banerjee के दौर में दिखाई दे रही है, उस लोग धीरे-धीरे सीपीएम का वो दौर भूल चुके हैं। अब लगता है कि इतनी बुरी स्थिति तो सीपीएम के दौर में भी शायद नहीं थी। हालांकि समय ऐसा होता है कि बहुत सारे घाव भर देता है, लेकिन mamata banerjee के राज में जो कुछ हुआ, इसके बावजूद आप देखिए कि लोकसभा चुनाव में उनकी सीटों की संख्या बढ़ गई और भारतीय जनता पार्टी जो उनसे मुख्य मुकाबले में थी उसकी सीटों की संख्या घट गई। बाईस सीटें जीती थी दो हज़ार उन्नीस में तृणमूल कांग्रेस ने, उसकी उनतीस हो गई, और बीजेपी जो है, जो अठारह सीटें जीती थी, उसकी घटकर बारह रह गई।
तो जनता उनके साथ है, मतदाता उनके साथ है, वो किस वजह से है उसकी बात छोड़ दीजिए, लेकिन चुनाव का नतीजा तो आपको स्वीकार करना ही पड़ेगा, जो भी हो, जिस तरह से भी आया हो, लेकिन नतीजा है, जनादेश है, उसको स्वीकार करना ही पड़ेगा। तो ये स्थिति लोकसभा चुनाव में जब लग रहा था कि mamata banerjee अपना जनाधार खो रही हैं, अपनी ज़मीन खो रही हैं, तब ये आया। भ्रष्टाचार का आरोप जितना 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले उन पर लगा, उससे ज़्यादा शायद ही कभी लगा हो। पूरी तरह से भ्रष्टाचार के आरोपों में घिरी हुई, उनके मंत्री, उनके नेता भ्रष्टाचार के आरोप में जेल में बंद है, उनके मंत्री के घर से भारी मात्रा में कैश बरामद हुआ और वो कैश का जो दृश्य था, लग रहा था कि वो देखने के बाद लोगों का मन बदलेगा, लोगों को विश्वास हो जाएगा, लेकिन जो नतीजे आए हैं लोकसभा चुनाव के कम से कम वो ऐसा नहीं बताते हैं। तो mamata banerjee अपनी ज़मीन पर मजबूती से खड़ी थी लोकसभा चुनाव तक, और उससे पहले भी जब जून 2023 में गठबंधन बना, ये इंडी गठबंधन, तब वो एक तरह से केंद्रीय भूमिका में थी। उनके बिना इंडी गठबंधन की किसी बैठक की कल्पना नहीं की जा सकती थी और ये अनुमान लगाया जाता था कि इस बैठक में mamata banerjee का रुख क्या होगा, इस विषय पर उनका रुख क्या होगा। और कई पार्टियां उनके साथ थी, खास तौर से जो है अखिलेश यादव, समाजवादी पार्टी पूरी तरह से एक तरह से लग रहा था कि अखिलेश यादव को उंगली पक-, पकड़कर वो चलना सिखा रही हैं राष्ट्रीय राजनीति में, लेकिन वो सारा परिदृश्य बदल गया है। लोकसभा में विपक्ष की तीसरी सबसे बड़ी पार्टी है तृणमूल कांग्रेस। पहले नंबर पर कांग्रेस है निन्यानवे सीटें लेकर, सैंतीस सीटें लेकर अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी दूसरे नंबर पर है और उनतीस सीटों के साथ mamata banerjee की तृणमूल कांग्रेस तीसरे नंबर पर है। लेकिन आप देखिए, 4 जून 2024 को बीते हुए 6 महीने हो गए। राष्ट्रीय राजनीति में आपको कहीं भी mamata banerjee की कोई भूमिका दिखाई नहीं देगी। कोई बयान किसी के पक्ष में या खिलाफ में, उनके समर्थन में किसी का बयान, उनको कोई पूछ रहा हो, उनसे कोई मिलने गया हो, या mamata banerjee दिल्ली आई हो और मिली हो किसी से, उनका एक तरह से आप शगल कहें या राजनीतिक रणनीति कहें, वो थोड़े समय पर छ-, चार छः आठ महीने पर दिल्ली आती थी, दो तीन दिन रुकती थी और अलग-अलग पार्टियों के नेताओं से मिलती थी। वो पूरी लाइमलाइट दो तीन दिन तक नेशनल लाइमलाइट जो है वो mamata banerjee के इर्द गिर्द रहती थी। लेकिन पिछले छः साल से mamata banerjee अगर कहीं चर्चा में है तो गलत कारणों से ही। और आरजी कार मेडिकल कॉलेज की जो घटना हुई है उसके बाद से उनका आभा मंडल चकनाचूर हो गया है। mamata banerjee अब वो लड़ाका रा-, राजनेता दिखाई नहीं देती है, उनकी वो आक्रामकता अब दिखाई नहीं देती, उनकी पार्टी कमज़ोर हो रही है। और उनकी पार्टी इसलिए कमज़ोर हो रही कि ये लड़ाई उनकी किसी राजनीतिक दल से नहीं थी। अगर बीजेपी से सीधे लड़ाई होती, सीपीएम से होती, कांग्रेस से होती, तो आपको mamata banerjee कमज़ोर नहीं दिखाई देती।
ये स्वतः स्फूर्त आंदोलन था जूनियर डॉक्टर्स का, जिसमें पश्चिम बंगाल और ख़ास तौर से कोलकाता में चूँकि ज़्यादा हो रहा था प्रदर्शन, तो कोलकाता में आम लोग शामिल हो गए, जिनका पार्टियों से बहुत ज़्यादा लेना देना नहीं, जो पार्टी के समर्थक या विरोधी नहीं थे वो भी, जो घरों में बैठे हुए थे, घर से आमतौर पर निकलते नहीं थे, वो भी सड़क पर आ गए जूनियर डॉक्टर्स के समर्थन में। सुप्रीम कोर्ट को दो दो तीन तीन बार अपील करनी पड़ी, तब जाके जूनियर डॉक्टर्स ने उनकी बात कुछ हद तक मानी। mamata banerjee अब भी जो है उस झटके से, उस सदमे से बाहर नहीं निकल पाई हैं। उन्होंने फिर से जूनियर डॉक्टर्स को बातचीत के लिए बुलाया है। दो दिन पहले उनकी जो है शायद रविवार को या शनिवार को फ़ोन पर बात हुई जूनियर, जो आंदोलनकारी जूनियर डॉक्टर्स हैं उनसे, और उनकी आप आवाज़ सुनते, उनकी आप बात सुनते, और जिस तरह के बयान आ रहे हैं, उनकी पूरी पार्टी में सन्नाटा है। किसी को समझ में नहीं आ रहा है कि इससे निपटे कैसे। ये जूनियर डॉक्टर्स का जो आंदोलन है, इसमें पहली बार mamata banerjee जब से मुख्यमंत्री बनी हैं तब से पहली बार पश्चिम बंगाल का और ख़ास तौर से कोलकाता का जो भद्रलोक है वो सड़क पर आया सरकार के खिलाफ। पश्चिम बंगाल की राजनीति में बहुत बड़ा संकेत होता है। ये भद्रलोक, वैसे कहने को तो रामविलास पासवान को जो है मौसम विज्ञानी कहा जाता था, लेकिन मेरा मानना है कि सबसे बड़े मौसम विज्ञानी पश्चिम बंगाल के भद्रलोक के लोग हैं। जब सत्ता परिवर्तन होने वाला होता है तो इनमें जो बदलाव हो, इनका जो रवैया हो, इनका जो रुख हो, उससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पश्चिम बंगाल में सत्ता परिवर्तन होने वाला है। तो भद्रलोक का जो रवैया है, भद्रलोक जिस तरह से इस आंदोलन के समर्थन में आता हुआ दिखाई दे रहा है, रहेगा कि नहीं पता नहीं है, क्योंकि दो साल हैं अभी विधानसभा चुनाव में। दो, दो साल बहुत बड़ा समय होता है, बहुत लंबा समय होता है। कोई नई घटना हो सकती है, कोई नई बात हो सकती है, उससे स्थितियां बदल सकती हैं। लेकिन आज की तारीख में आप ये कह सकते हैं कि भद्रलोक ये संदेश दे रहा है कि पश्चिम बंगाल में सत्ता परिवर्तन होने वाला है। mamata banerjee की जो सत्ता है वो जा सकती है, इसके संकेत मिल रहे हैं। अब इस ये जो स्वतःस्फूर्त आंदोलन हुआ, देखिए कोई भी इस तरह का आंदोलन हो, जब जनता का आंदोलन होता, आम लोगों का आंदोलन होता है, तो सभी पार्टियों की कोशिश होती है उसमें अपनी हिस्सेदारी दिखाने की, बताने की, साबित करने की। भारतीय जनता पार्टी, कांग्रेस और सीपीएम तीनों ने कोशिश की। भारतीय जनता पार्टी को इस आंदोलन से कोई बड़ा राजनीतिक फ़ायदा मिल रहा हो ऐसा दिखाई नहीं दे रहा है।
तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी इस आंदोलन का कोई राजनीतिक लाभ उठाने की स्थिति में अभी तक नहीं आ पाई है। लेकिन एक जो संकेत मिल रहा है कि सीपीएम के कैडर ने इसमें घुसपैठ बनाने की कोशिश की है और उनको सफल मिलती हुई, थोड़ी सफलता मिलती हुई दिख रही है, उनको थोड़ा ट्रैक्शन मिलता हुआ दिख रहा है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं में अब भी लोकसभा चुनाव की जो निराशा, हताशा है, उससे वो उभरे नहीं है। हरियाणा विधानसभा चुनाव के बाद भी वहाँ ऐसा कोई कार्यक्रम पार्टी ने नहीं चलाया है जिससे ये कोशिश हो या ये दिखाने की भी कोशिश हो कि स्थिति में, माहौल में बदलाव आया है। तो इसलिए इंतज़ार है पश्चिम बंगाल के और ख़ास तौर से कोलकाता के जो भारतीय जनता पार्टी के नेता और कार्यकर्ता हैं 24 अक्टूबर का। 24 अक्टूबर को क्या है? 24 अक्टूबर को भारतीय जनता पार्टी का सदस्यता अभियान पश्चिम बंगाल में शुरू करने के लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आ रहे हैं। बड़ी उम्मीद है भाजपा के नेताओं को, कार्यकर्ताओं को कि उनके आने से माहौल बदलेगा। और याद रखिए, लोकसभा चुनाव के बाद ये उनकी पश्चिम बंगाल की पहली यात्रा होगी। और पश्चिम बंगाल की राजनीति से अमित शाह का क्या नाता है, क्या प्रभाव है, ये किसी से छिपा नहीं है। तो उम्मीद है भाजपा के कार्यकर्ताओं को कि अमित शाह के दौरे के बाद परिस्थितियाँ बदलेंगी। जो सीपीएम को मिलता हुआ लाभ, अब कई जो है विश्लेषकों का मानना है, सीपीएम को अगर थोड़ा लाभ मिलता हुआ दिख रहा है तो ये भी बीजेपी के लिए अल्टीमेटली फ़ायदेमंद हो सकता है। कैसे हो सकता है बीजेपी के लिए? अगर सीपीएम का रिवाइवल हो रहा है तो बीजेपी के लिए कैसे फ़ायदेमंद हो सकता है? दो बातें हैं। एक, mamata banerjee के लिए बीजेपी से लड़ना आसान है, सीपीएम से लड़ना मुश्किल है। हालांकि वो सीपीएम को ही हराकर सत्ता से बाहर करके आई हैं, लेकिन वो सीपीएम से, मतलब लेफ्ट से ज़्यादा लेफ्ट हो गई हैं, इसलिए सीपीएम के लिए भी अपना रिवाइवल बहुत मुश्किल हो रहा है। जब से बनी है mamata banerjee 2011 से, 13 साल हो गए उनको मुख्यमंत्री रहते हुए, सीपीएम अपना संगठन अब अपने कार्यकर्ताओं को खड़ा नहीं कर पाई है। हालत यह है कि 2021 के विधानसभा चुनाव में उसका एक भी उम्मीदवार नहीं जीता। जिस राज्य में लेफ्ट फ्रंट ने 34 साल राज किया, निर्द्वंद्व राज किया, लगातार राज किया, वहां आज विधानसभा में उसका एक भी प्रतिनिधि नहीं है। इसी तरह से लोकसभा में भी वही हालत है। तो ऐसे में अगर सीपीएम का रिवाइवल होता है तो 2026 का चुनाव अगर होता है, कह रहा हूं ये बहुत बड़ा अगर है, तो 2026 का चुनाव ट्रायंगुलर होने की संभावना या आशंका हो सकती है। जिस दृष्टि से आप देखें, जहां खड़ा होकर वहां कहीं से संभावना नजर आएगी, कहीं से आशंका। अगर ट्रायंगुलर कॉन्टेस्ट होगा तो ट्रायंगुलर कॉन्टेस्ट का अर्थ पश्चिम बंगाल में भाजपा के लिए एक ही है, मुस्लिम वोट का बंटवारा। थोड़ा होगा, ज़्यादा होगा, इस पर निर्भर करेगा। अभी तक जो राजनीति दिखाई दे रही है पश्चिम बंगाल में, उसमें मुस्लिम वोट का बंटवारा नहीं हो रहा है, न कांग्रेस कर पा रही है न सीपीएम कर पा रही है। मुस्लिम वोट एकमुश्त टीएमसी को यानी mamata banerjee को जाता है। क्या उसमें सेंध लगाने में सीपीएम कामयाब होगी? अगर सीपीएम थोड़ा बहुत भी कामयाब होती है तो इसका सीधा फायदा भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा। mamata banerjee नहीं चाहेंगी कि सीपीएम का रिवाइवल हो, क्योंकि उनके लिए वो खतरा ज़्यादा बड़ा है। तब वो सांप्रदायिकता का मुद्दा खड़ा नहीं कर पाएंगी सीपीएम के खिलाफ, तब वो हिंदू राष्ट्रवाद का मुद्दा नहीं खड़ा कर पाएंगी सीपीएम के खिलाफ, तब वो बांग्लादेशी घुसपैठियों का मुद्दा जो है उस पर भी उनके लिए बोलना ज़्यादा मुश्किल होगा। जब बीजेपी की बात आएगी तो उनके लिए बोलना बहुत आसान होता है कि इनको ये चूँकि मुसलमान हैं, ये घुसपैठिए, इसलिए ये भगाना चाहते हैं। लेकिन सीपीएम तो लाने वाली रही है। सीपीएम और उसके अलावा जो है टीएमसी, दोनों जो बांग्लादेशी घुसपैठिए हैं, ख़ासतौर से मुस्लिम घुसपैठिए, उनको लाने बसाने और उनका रिहेबिलिटेशन करने में सबसे आगे रही हैं ये दोनों पार्टियां। इन दोनों पार्टियों ने इनका एक बड़ा वोट बैंक बनाया है। जब तक वो सीपीएम के साथ रहे, सीपीएम को राजनीतिक फ़ायदा मिलता रहा। जब उन्होंने अपनी वफादारी शिफ्ट कर ली और टीएमसी के साथ हो गए, mamata banerjee के साथ, तो mamata banerjee को फ़ायदा मिल रहा है। तो भारतीय जनता पार्टी इस दुविधा में है कि आगे का रास्ता उसका क्या हो। क्या वो इंतज़ार करे कि सीपीएम का थोड़ा बहुत रिवाइवल हो और ये फाइट 2024 की ट्रायंगुलर हो जाए, इससे उसको फ़ायदा मिले, या अपनी पार्टी के कैडर को फिर से खड़ा करने की कोशिश हो, जो धक्का लगा है 2024 के लोकसभा चुनाव में, उससे उबरने की कोशिश कैसे की जाए। तो भाजपा के नेताओं कार्यकर्ताओं को उम्मीद है कि अमित शाह जब 24 तारीख को आएंगे तो उनको कोई जीत का या कोई मूल मंत्र ऐसा देंगे जिससे पार्टी फिर खड़ी हो सके, इस निराशा से उबर सके। ख़ास तौर से हरियाणा विधानसभा के चुनाव में जो सफलता मिली है पार्टी की, और ख़ास तौर से जम्मू में। देखिए, जम्मू कश्मीर का चुनाव भारतीय जनता पार्टी के लिए हमेशा से जम्मू का चुनाव होता है। अगर जम्मू अलग राज्य होता तो आज बीजेपी के वहाँ सरकार होती। घाटी में बीजेपी को न पहले कभी कोई समर्थन मिला है, न इस बार मिला है, न आगे भविष्य में मिलने की कोई उम्मीद है। भाजपा को जम्मू कश्मीर में जो उम्मीद थी वो इतनी ही थी कि शायद पीडीपी और नेशनल कॉन्फ्रेंस के अलावा तीसरे लोग, चाहे वो इंडिपेंडेंट हों चाहे छोटी पार्टियां हों, उनको ज़्यादा समर्थन मिलेगा, तभी भारतीय जनता पार्टी के लिए सत्ता में आने की कोई गुंजाइश बनती, वो हुआ नहीं। घाटी का मुसलमान एकमुश्त जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ गया, वो कांग्रेस के साथ भी नहीं गया। तो इसलिए कांग्रेस घाटी से भी साफ हो गई और जम्मू से भी साफ हो गई। कुल जो है 90 सीटों में से राज्य की केवल 6 सीटें कांग्रेस पार्टी को मिली हैं। इससे उसकी हालत का अंदाज़ा लगा लीजिए। और ये 6 सीटें भी नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ अलायंस के कारण मिली हैं।
तो फिर लौट कर आते हैं पश्चिम बंगाल पर। पश्चिम बंगाल में mamata banerjee लगभग घर से उनका निकलना बंद हो गया। किसी बड़े सार्वजनिक कार्यक्रम में पिछले छः महीने में आपने mamata banerjee को कब देखा? उनको दिल्ली आते हुए कब देखा? उनको इंडी गठबंधन की बात करते हुए कब देखा? इंडी गठबंधन के नेताओं की उनसे बात होते हुए आपने कब देखा? तो भारतीय जनता पार्टी जिस तरह के निराशा के दौर में है, मुझे दिखाई दे रहा है कि उससे ज़्यादा बड़ी निराशा और हताशा की स्थिति में टीएमसी और mamata banerjee हैं। उनको आगे का रास्ता दिखाई नहीं दे रहा। उनको राजनीतिक लड़ाई होती है तो उनमें एक अलग तरह की ऊर्जा आ जाती है, अलग उत्साह आ जाता है, सड़क पर उतरने का उनका उनमें मादा आ जाता है। लेकिन ये लड़ाई जनता से है, जनता से वो नहीं लड़ सकती। आम जनता से जो पॉलिटिकली बायस नहीं है, जो किसी पार्टी के बिल्कुल पक्ष में या खिलाफ नहीं है, किसी पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में उस तरह से जुड़ी हुई नहीं है। वोट देती है किसी न किसी पार्टी को तो वोट देते ही होंगे, लेकिन उससे ज़्यादा का जुड़ाव नहीं है। ऐसे लोग जब सड़क पर उतरते हैं तो किसी भी सत्तारूढ़ दल के लिए और सत्तारूढ़ दल के नेता के लिए फिर उनका मुकाबला करना बहुत मुश्किल हो जाता है। उसी मुश्किल के दौर से mamata banerjee गुजर रही हैं, तो वो रिटायर्ड हर्ट हैं। इतना बड़ा घाव उनको पिछले तेरह सालों में, या कहें जब से उन्होंने राजनीति शुरू की 1998 में टीएमसी बनाई, तब से अब तक नहीं लगा। हालांकि उन पर शारीरिक रूप से इससे बड़े हमले हुए हैं, जान जाते जाते बची है सीपीएम के राज में, तब भी उनके मन में, उनके कैडर के मन में कभी इस तरह की निराशा नहीं आई जितनी इस समय दिखाई दे रही है। उनको आगे का कोई रास्ता नहीं दिख रहा है, इस संकट से निकलने का कोई उपाय समझ में नहीं आ रहा है। तो उनकी लड़ाई राजनीतिक से अब धीरे से खिसक कर जो है आम लोगों से हो गई है। जो आम सेंटिमेंट है, जो जनरल सेंटिमेंट है, वो mamata banerjee और टीएमसी के खिलाफ हो गया है। उसका प्रकटीकरण राजनीतिक रूप में यानी चुनाव में होगा कि नहीं, ये अभी मालूम नहीं है, लेकिन mamata banerjee के लिए बहुत मुश्किल राह नज़र आ रही है भविष्य की, ये इतना तो दिखाई दे रहा है। पहली बार उनके सामने बहुत बड़ी राजनीतिक चुनौती आई है और वो चुनौती किसी राजनीतिक दल की ओर से नहीं आई है, पश्चिम बंगाल के आम लोगों की ओर से आई है, इसलिए उनके लिए कठिनाई और ज़्यादा है। तो इस अंक में इतना ही, अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार।